Hello everyone, welcome to our YouTube channel Technical Society. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो यार आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपके विंडो का जो OneDrive है उसे आप कैसे डिसेबल कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं उसे पॉज करना तो आप पॉज भी कर सकते हैं, और अगर आप चाहते हैं अपने OneDrive को अनइंस्टॉल करना तो आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको ये तीनों प्रोसेस हम बताने वाले हैं लाइन बाय लाइन, और आपको जो भी करना है उसे आप परफॉर्म कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। लेकिन आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो बनाते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो। तो सबसे पहले हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने OneDrive को कैसे पॉज कर सकते हैं। तो आप तो आपको क्या करना है, आपको ये टास्क बार में आना है और आप यहाँ पे आएंगे तो आपको शो हिडन आइकन का एक आइकन यहाँ पे आपको एक एरो दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे OneDrive दिखाई देने लगेगा। यहाँ पे अगर आपको OneDrive दिखाई नहीं दे रहा तो आपको क्या करना है, अपने सर्च बार में जाके आपको सर्च करना है OneDrive, ठीक है। उसके बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करके इसे खोल लेना है। Then उसके बाद आपको यहाँ से इसे मिनिमाइज कर देना है, ठीक है। उसके बाद आके आप फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे OneDrive दिखने लगेगा, ठीक है। जब आपको OneDrive यहाँ पे दिखने लगे तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, साइन इन कर लेना है। साइन इन करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक पाउस का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा और पाउस के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके अपने OneDrive को आप पाउस कर सकते हैं। उसके बाद आपको रिज्यूम करना है, तो जब आप पाउस कर लेंगे तो पाउस के जगह पे आपको रिज्यूम का ऑप्शन दिखने लगेगा, तो आप रिज्यूम के ऊपर क्लिक करके आप उसे रिज्यूम भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी अभी मैं यहाँ पे साइन इन नहीं हूँ इसलिए मुझे पाउस का यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिख रहा। जब आप साइन इन हो जाएंगे तो आपको यहाँ पे पाउस का एक ऑप्शन दिख जाएगा, ठीक है। आपको समझ में आ गया कि आपको कैसे पाउस करना है। उसके बाद अब हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने OneDrive को कैसे डिसेबल कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, अपने सर्च बार में आके आपको सर्च कर लेना है टास्क मैनेजर, ठीक है। आपका टास्क मैनेजर यहाँ पे खुल जाएगा। Then उसके बाद आपको यहाँ पे स्टार्टअप के ऊपर आ जाना है। स्टार्टअप के ऊपर आने के बाद स्टार्टअप के ऊपर क्लिक करने के बाद आप जब यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको माइक्रोसॉफ्ट OneDrive मिलेगा, ठीक है। तो इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डिसेबल के ऊपर क्लिक करके अपने माइक्रोसॉफ्ट OneDrive को डिसेबल कर लेना है। अपने माइक्रोसॉफ्ट OneDrive को डिसेबल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से बाहर आ जाना है, ठीक है। तो हमने आपको बता दिया कि आप अपने माइक्रोसॉफ्ट OneDrive को कैसे पॉज कर सकते हैं, कैसे डिसेबल कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने माइक्रोसॉफ्ट OneDrive को कैसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सर्च बार में आना है, आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है सेटिंग। सेटिंग आपका यहाँ पे खुल गया। Then उसके बाद आपको ऐप के ऊपर क्लिक करना है। ऐप के ऊपर क्लिक करने के बाद then उसके बाद आपको ऐप एंड फीचर के ऊपर क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है जल्दी से और आपको एम वाले में आके खोज लेना है माइक्रोसॉफ्ट OneDrive।
आपका माइक्रोसॉफ्ट OneDrive यहाँ पे मिल गया। देन उसके बाद आपको अनइंस्टॉल के ऊपर क्लिक करके अपने माइक्रोसॉफ्ट OneDrive को अनइंस्टॉल कर लेना है। तो आप अपने हिसाब से अगर आपको डिसेबल करना है या अगर आपको पॉज करना है या अगर आपको अनइंस्टॉल करना है तो अपने पसंद से आप कुछ भी कर सकते हैं। तो आपको हमने तीनों चीज़ें बता दी है। तो आई होप आपको इस वीडियो से बहुत सारा हेल्प मिला होगा। अगर मिला है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि इससे ही हमें मोटिवेशन मिलती है और वीडियो बनाने की। Thank you so much.